नमस्ते मित्रों, हम बात करेंगे ब्रह्मवैवर्त पुराण के गजब गपोड़ों के बारे में। श्री कृष्णचंद्र जी का जीवन उत्तम था, उनके चरित्र पर कोई कलंक नहीं था, परंतु स्वार्थी पाखंडियों ने उनके चरित्र की धज्जियां उड़ा दी। महाभारत का प्रमाण है कि वो ब्रह्मचर्य का पालन करके प्रद्युमन जी महाराज को पैदा किया। ऐसे बड़े महान विद्वान की धज्जियां उड़ाते हुए इन पाखंडियों को शर्म नहीं आई। इन्होंने व्यास जी के नाम से नवीन नवीन पुराण बना दिए और कह दिया कि पुराण तो साक्षात परमात्मा के अवतार व्यास जी ने बनाए। देखो पुराण का आपके सामने प्रमाण है, क्या गपोड़ा है। ब्रह्मवैवर्त पुराण प्रकृति खंड अध्याय नंबर इकतालीस। पूर्व काल में आप गोलोक में राधिका की सखी स्वधा नाम वाली गोपिका थी। कृष्ण ने आपका कृष्ण ने आपको अपने वक्ष से यानी छाती से यानी स्तन से वृंदावन में लगाया था, यही स्वधा का अर्थ है। राधा ने जब रम्य वृंदावन में निकुंज में प्राण वल्लभ कृष्ण को आपका आलिंगन करते देखा, तब कृष्ण प्राणेश्वरी राधा ने आपको शाप दे दिया। इसी से आप सर्वलोकातीत गोलोक धाम से इस भूमंडल पर आ गई, तथापि कृष्ण के आलिंगन के पुण्य प्रभाव से आप मेरी मानस कन्या हैं। इस समय आप रति से अतृप्त रह गई। रति यानी संभोग से तृप्त नहीं हुई थी, छाती से लगा लिया था, हिट पे आ गई थी, पर पूरी तृप्ति नहीं हुई थी। तृप्ति तो अब होगी। आप देखिए, पूर्व काल में स्वाहा भी राधिका की सखी थी। उन्होंने पूर्व काल में रति हेतु कृष्ण से स्वयं कहा था, तभी उसका नाम स्वाहा हो गया। वे वसंत ऋतु में मालती मालती मंडित रास मंडल में कृष्ण के साथ रमण काल में रति रस में प्रमत हो गई थी। राशेश्वरी राशेश्वरी राधा ने स्वयं को राधा ने स्वाहा को जब कृष्ण का कृष्ण के आलिंगन में देखा, तब उन्होंने स्वाहा को साप दिया। इस साप के कारण स्वाहा को गोलोक से भूमंडल पर आना पड़ा। तब श्री कृष्ण का आलिंगन हेतु पुण्य फल से अग्निदेव की भार्या हो गई। जो पवित्र रूपा परमा और देवता तथा मनुष्य गण में वंदित थी, जिनके नामोच्चारण से मनुष्य पाप रहित हो जाता है, वे पूर्व काल में सुशीला नामक गोपी तथा राधा की सखी है। वे कृष्ण के दाहिने गोद में बैठी थी। तब राधा ने उसको साप दे दिया। उसको गोलोक से धरती पर आड़ा आना पड़ा और कृष्णालिंगन पुण्य के कारण वे दक्षिणा कही गई। ये कृष्ण प्रेयसी सुशीला रति में अत्यंत निपुण एवं सभी कर्मों हेतु श्रेष्ठ हैं। ये कृष्ण के दक्षिण क्रोड़ यानी गोद में बैठने के कारण दक्षिणा कही। ये गोपियां गोद में बैठती हैं और रति से अतृप्त हो जाते हैं, फिर इनको तृप्त किया जाता है।
आपका अपना यूट्यूब चैनल है। अब आप इन पंडों को तृप्त कीजिए, पोपों को तृप्त कीजिए और इनको समझाइए कि श्री कृष्ण जी ऐसे नहीं थे, वो गोपियों को गोद में बिठा बिठा करके मौज मस्ती नहीं करते थे। आपका अपना यूट्यूब चैनल है। धन्यवाद जी।